आपको पता है सोशल मीडिया पे व्यूज लाने का आज की डेट में सबसे अच्छा तरीका क्या है? एक तो है ऑफ कोर्स आप कोई कंट्रोवर्सी क्रिएट करें, कोई बहुत ही नॉनसेंस सी चीज़ करें जिसके बेसिस पर आपको व्यूज मिले। ऑफ कोर्स उसके लिए आपको बहुत नीचे गिरना पड़ेगा, अपनी इज्जत खत्म करना पड़ेगा और बहुत सारे लोग ऐसा करने को तैयार हैं। और सेकंड तरीका होता है कि आप एक स्कूल ऑफ थॉट पकड़ लें, चाहे वो सही है या गलत है। फॉर एग्जाम्पल अगर एक टॉपिक के ऊपर डिस्कशन हो रही है तो एक स्कूल ऑफ थॉट बोलेगी कि भाई ये बिल्कुल सही है और दूसरा स्कूल ऑफ थॉट बोलेगा भाई ये बिल्कुल गलत है, तो उन दोनों के व्यूज सबसे ज्यादा आएंगे क्योंकि दोनों के अपने अपने फॉलोअर्स होंगे। लेकिन काफी सारे टॉपिक्स ऐसे होते हैं जिसके ऊपर हम ऐसे स्कूल ऑफ थॉट्स चूज नहीं कर सकते। जस्ट बिकॉज कोई इंडिविजुअल किसी सब्जेक्ट में या टॉपिक में बिलीव नहीं करता या उसके बारे में उसने पढ़ा नहीं है, तो अगर वो उसके अगेंस्ट कोई वीडियो बनाता है तो उसको ये चीज पता होनी चाहिए कि इसके पीछे एक्चुअल Science क्या है। ऑफ कोर्स आप उस टॉपिक के कोई गलत एस्पेक्ट को लेकर वीडियो बना रहे हैं, कोई इशू नहीं है, लेकिन उस टॉपिक के सही चीजें बताना भी फिर आप ही का काम है जो मैक्सिमम लोग नहीं करते। और ऐसा ही एक टॉपिक है, वो है Gomutra या cow urine. Cow urine को लेके एक स्कूल ऑफ थॉट जो है वो बहुत एक्सट्रीम है कि भाई ये सब कुछ क्योर कर देगा, ऐसा भी नहीं है। दूसरा ये है कि ये बिल्कुल ही यूजलेस चीज है और सिर्फ सनातन की और हिंदुओं की एक Myth है, और ये भी बिल्कुल गलत है। इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको रिसर्च स्टडीज के बेस पे बताता हूं कि cow urine के एक्चुअल बेनिफिट्स क्या-क्या हैं और अगर आप जनरल लाइफ में cow urine को या Gomutra को यूज करना चाहते हैं तो किस तरह से आप उसे यूज कर सकते हैं। Cow urine या Gomutra के यूज से पहले जिस कंसेप्ट को थोड़ा सा आपको समझना है, उसके बारे में जानना जरूरी है, वो है यूरिनोथेरेपी, जिसे हम यूरोथेरेपी या ऑटो यूरिन थेरेपी भी कहते हैं। हमारे former prime minister Morarji Desai जो थे वो अपना यूरिन पीते थे और ये कोई हिडन फैक्ट नहीं है, ये कोई Myth नहीं है, ये एक सच बात है, क्योंकि वो यूरिनोथेरेपी का यूज करते थे। और यूरिनोथेरेपी कोई एक पर्टिकुलर रिलीजन या रीजन में यूज करे जाने वाली थेरेपी नहीं है। ये पर्टिकुलर थेरेपी वर्ल्ड की डिफरेंट कंट्रीज में, डिफरेंट सिविलाइजेशंस में मिलेनिया से यूज करी जा रही है। यूरिनोथेरेपी वो थेरेपी है जहां यूरिन का, जनरली खुद के यूरिन का यूज मेडिसिनल पर्पसेस के लिए या कॉस्मेटिक पर्पस के लिए करा जाता है। इस पर्टिकुलर थेरेपी में जनरली एक इंडिविजुअल अपना खुद का यूरिन या तो पीता है, उसको ड्रिंक करता है, या अपनी स्किन के ऊपर अप्लाई करता है, अपने गम्स या टीथ के ऊपर अप्लाई करता है। यूरिनोथेरेपी का यूज एंशिएंट ग्रीक, इजिप्शियन और रोमन सिविलाइजेशंस में करा जाता था और उनकी बहुत सारी एंशिएंट टेक्स्ट में भी इस थेरेपी का मेंशन है। जर्मनी में इस थेरेपी का यूज मिडीवल टाइम से करा जा रहा है। जापान में भी काफी सेंचुरी से यूरिनोथेरेपी का यूज करा जा रहा है और आज भी करा जाता है काफी सारी मेडिसिनल पर्पसेस के लिए और काफी सारे सीरियस मेडिसिनल पर्पसेस के लिए, जिसमें एस्थमा, डायबिटीज, हाइपरटेंशन और कैंसर जैसी प्रॉब्लम्स आती हैं। इसके अलावा जो वेस्टर्न हेमिस्फीयर के नेटिव इंडियंस थे, जो मेक्सिको, अर्जेंटीना, पेरू, या चिली जैसी कंट्रीज थी, वहाँ पर भी इस थेरेपी को यूज़ किया जाता था। जब हम एशियन रीजन की बात करते हैं तो हमारे एंशिएंट Indian टेक्स्ट में भी यूरिनोथेरेपी का काफ़ी सारे योगीज के थ्रू यूज़ दिखाया गया है और यही mention ancient Chinese medicinal text में भी है। इसके अलावा अफ्रीका में और अमेरिका में भी यूरिनोथेरेपी का काफ़ी समय से यूज़ हो रहा है। तो world over maximum countries civilisation urinotherapy का कहीं ना कहीं कभी ना कभी यूज़ कर रही थी और आज की डेट में भी ये प्रेवलेंट है। इस प्रैक्टिस को हमारे एंशिएंट टेक्स्ट में बहुत ज़्यादा पावरफुल माना गया है और इसे नाम दिया गया है शिवम्भू कल्प विधि, जो 5000 साल पुराने टेक्स्ट जिसका नाम था दमर तंत्र, जिसका लिंक वेदों से है, उसमें इसके बारे में दिया हुआ है। आयुर्वेद के ऑलमोस्ट सारे वॉल्यूम्स में यूरिन थेरेपी का काफी ज्यादा मेंशन है। जैसे हमारे एंशिएंट आयुर्वेदिक टेक्स्ट भाव प्रकाश में यूरिन को विषघ्न या किलर ऑफ ऑयल पॉइजन्स बोला गया है, रसायन या रिजुमिनेटिंग बोला गया है और ऐसा बोला गया है कि यूरिनोथेरेपी से आपका जो ब्लड है वो प्योरीफाई होता है और काफी सारे डिजीजेज इससे क्योर होते हैं। इसके अलावा काफी सारे बुद्धिस्ट टेक्स्ट में भी यूरिनोथेरेपी का मेंशन है। अगर हम हमारे यूरिन के कॉम्पोजिशन की बात करते हैं तो उसमें मैक्सिमम अमाउंट ऑफ यूरिया या यूरिक एसिड होता है। उसके अलावा क्रिएटिनिन, इलेक्ट्रोलाइट्स, काफी सारे फॉस्फेट्स, ऑर्गेनिक एसिड्स और इसके अलावा कुछ अमाउंट ऑफ ट्रेस प्रोटीन्स भी पाए जाते हैं और इसके अलावा कुछ एंटीबॉडीज और एंजाइम्स भी पाए जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि यूरिन के अंदर काफी एंटीबॉडीज और इम्यून स्टिमुलेटिंग फैक्टर्स पाए जाते हैं जो काफी सारे वायरस, बैक्टीरिया और फंगाई से प्रोटेक्ट करने में हेल्प करते हैं। और एक नहीं, यूरिन थेरेपी से मल्टीपल डिजीजेज में काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स दिखाए गए हैं। इसके ऊपर बहुत सारी टेक्स्ट भी लिखी गई हैं, काफ़ी सारी स्टडीज़ भी करी गई हैं। लेकिन यूरिन थेरेपी का सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि जो यूरिन होता है, हमारा खुद का यूरिन, उसके बारे में सोचना, उसको पीना या उसको यूज़ करना हमारे लिए काफ़ी रिपल्सिव थॉट है। ऑफकोर्स ये बात है कि उसका स्मेल, उसका टेस्ट और हमारी बॉडी का वो वेस्ट एक्सक्रीटा है, तो ये सोचकर उसे ड्रिंक करना कि इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं, अगर वो होंगी भी तो भी मैक्सिमम लोग शायद ये ना कर पाएँ। ऑफकोर्स कुछ लोग ऐसे हैं जो इसको मेडिसिनली यूज़ कर रहे हैं और अगर आप करना भी चाहते हैं इस थेरेपी को यूज़, तो ये सिर्फ एक एक्सपर्ट के अंडर ही होगी जिसको इस थेरेपी के बारे में पता है, कोई आयुर्वेदिक डॉक्टर या कोई ऐसा जो इस थेरेपी को आपको सही तरीके से करने के बारे में बता सकता है। हाउएवर, जब हम यूरिन की बात करते हैं तो काफ़ी सारे एनिमल्स भी हैं जिनका यूरिन काफ़ी बेनिफिशियल देखा गया है, जिसमें cow urine सबसे ज़्यादा इफेक्टिव और बेनिफिशियल है, उसमें मेडिसिनल प्रॉपर्टीज बहुत अच्छी पाई गई हैं। और cow urine का या Gomutra का यूज भी मिलेनिया से हमारी कंट्री में करा जा रहा है और आज भी इसका बहुत एक्सटेंसिव यूज होता है। इनफैक्ट पूरे आयुर्वेदिक मेडिसिन सिस्टम का जो बेस है वो काउ ही है, क्योंकि बहुत सारे काउ के ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे cow urine या प्योर देसी घी, ये चीजें यूज करी जाती हैं बहुत सारी आयुर्वेदिक मेडिसिन को बनाने में। और जैसे होम्योपैथी और एलोपैथी एक मेडिसिन सिस्टम है, वैसे काउपैथी नाम का भी एक मेडिसिन सिस्टम है जिसमें काउ के डिफरेंट प्रोडक्ट्स को यूज किया जाता है मेडिसिनली। जनरली जो पंचगव्य होता है जिसमें मिल्क, घी, कर्ड, यूरिन और काउ डंग, इनका यूज होता है डिफरेंट एस्पेक्ट्स में। आयुर्वेद में जब हम मूत्र की बात करते हैं या यूरिन की बात करते हैं तो एनिमल्स में आठ तरह के एनिमल्स का यूरिन जो है वो बेनिफिशियल दिखाया गया है, जिसमें sheep, goat, cow, buffalo, elephant, camel, horse और डोंकी का यूरिन जो है उसका यूज दिखाया गया है। और इनमें cow urine जो है वो सबसे ज्यादा पावरफुल पाया गया है। आयुर्वेद में इसको संजीवनी या अमृत का नाम दिया गया है। हमारे काफी सारे एंशिएंट टेक्स्ट या जो वेद हैं, जैसे अथर्ववेद, चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, भाव प्रकाश और ऐसी और भी एंशिएंट आयुर्वेदिक टेक्स्ट में cow urine का बहुत एक्सटेंसिव यूज देखा गया है। Cow urine को शिवंभू यानी शिव का पानी, वाटर ऑफ शिवा, इस नाम से बुलाया गया है। और सिर्फ आयुर्वेद में ही नहीं, यूनानी मेडिसिन में और एंशिएंट चाइनीज मेडिसिन में भी यूरिन का या cow urine का यूज करा गया है मेडिसिनल पर्पसेस के लिए। हमारी जो देसी गाय होती है, Indian काउ की वैरायटी है, जिसे हम बॉस इंडिकस के नाम से जानते हैं। वैदिक टाइम से ही ये जो बॉस इंडिकस है ये सबसे वैल्यूएबल एनिमल माना जाता है और इसको ह्यूमन पॉपुलेशन की मदर का या माँ का नाम भी दिया गया है। तो जब हम बोलते हैं ना गौ माता, तो हम बात कर रहे होते हैं इस बॉस इंडिकस की। और हमारी कंट्री में जो काउ स्लॉटर बैन करा गया है वो भी बॉस इंडिकस का करा गया है। और जब हम cow urine की भी बात करते हैं तो cow urine जो बॉस इंडिकस से कलेक्ट होता है उसमें मेडिसिनल प्रॉपर्टीज पाई गई हैं। और यही डिफरेंस आता है जब हम ए वन और ए टू मिल्क की भी बात करते हैं, तो जो ए टू मिल्क होता है वो इसी बॉस इंडिकस से निकाला जाता है, जिसमें मेडिसिनल प्रॉपर्टीज हैं। Cow urine का यूज बहुत सारी मेडिसिन में करा जा रहा है, इसको डायरेक्टली भी पिया जाता है। इसके अलावा बहुत सारे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स, शैम्पू, सोप्स वगैरह बनाए जाते हैं cow urine का यूज करते हुए। Cow urine को एग्रीकल्चर में यूज किया जाता है, इसको स्प्रे करा जाता है सॉइल के ऊपर। मधुमक्खियों को काफी सारे डिजीजेस से बचाने के लिए अब cow urine का यूज हो रहा है। अगर हम cow urine की कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसके अंदर nitrogen, sulphur, phosphate, sodium, manganese, iron, silicon, chlorine, magnesium, malic, citric, tartaric और कैल्शियम सॉल्ट्स पाए जाते हैं। इसके अलावा vitamin A, B, C, D, E, lactose, enzymes, creatinine और कुछ हार्मोन्स भी पाए जाते हैं और, और भी कंपाउंड्स इसमें होते हैं। जब हम बात करते हैं cow urine में पाए जाने वाले बायोएक्टिव सब्सटेंसेस की और हार्मोन्स की, जिसकी वजह से इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज हैं, तो उनमें urokinase, epithelial growth factors, growth hormones, erythropoietin, gonadotropins, trypsin inhibitors, allantoin और ऐसे और भी बहुत सारे कंपाउंड्स देखे गए हैं। उसके अलावा cow urine फिनॉल्स में भी बहुत रिच होता है। फिनोलिक एसिड जैसे कि cinnamic acid, caffeic acid, gallic acid, salicylic acid और ऐसे और भी कंपाउंड्स हैं। इनमें एंटी फंगल प्रॉपर्टीज बहुत अच्छी होती हैं और इन्हीं सारे कंपाउंड्स की वजह से cow urine के अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज पाई गई हैं, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज पाई गई हैं और एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज पाई गई हैं। और जो एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज हैं इसकी रिसर्च मल्टीपल जगहों पे प्रूव हुई है। तो जब लोग बोलते हैं कि cow urine के अंदर एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज हैं तो यस, इसके अंदर एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज प्रूव हुई हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपको अगर कैंसर डिटेक्ट हुआ है तो आप cow urine लेना शुरू कर दें और कैंसर की ट्रीटमेंट बंद कर दें।
ये गलत है। काफ़ी सारी जगहों पे ये चीज़ देखी गई है कि काफ़ी सारी कैंसर मेडिसिन की एफिकेसी इंक्रीज हो जाती है जब साथ में cow urine लिया जाता है, और cow urine के अंदर अपने इतने अच्छे बेनिफिशियल इफेक्ट्स है कि ये आपको कैंसर डेवलपमेंट से बचाता है। तो एक होता है कि कैंसर प्रिवेंटिंग प्रॉपर्टीज, तो जो जनरल हमारे यहाँ पे एनवायरनमेंट है, इतना पॉल्यूटेड एनवायरनमेंट है, इतने कैंसर कॉजिंग सब्सटेंसेस हैं, उनसे हमें बचाने के लिए cow urine हमारी लाइफ में एक जनरल टॉनिक की तरह काम कर सकता है, जैसे हम कोई जनरल सप्लीमेंट लेते हैं। और because इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज बहुत अच्छी हैं, इसकी ये इम्यूनिटी को बिल्ड करने में बहुत हेल्प करता है, तो जनरल हेल्थ के लिए अगर एक सप्लीमेंट की तरह भी हम इसे लें तो भी ये बहुत ही पोटेंट है पूरी फैमिली के लिए। और cow urine का जैसे मैंने बताया कि बहुत सारी मेडिसिन को बनाने में उसका यूज होता है। तो अगर आप किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास जाते हैं तो जो मेडिसिन वो आपको रिकमेंड करेगा मल्टीपल डिजीजेस में, उसमें या तो cow urine अलग से वो रिकमेंड करेंगे या फिर cow urine उन मेडिसिन को बनाने में कहीं ना कहीं यूज हुई है। मल्टीपल डिजीजेस जैसे कि कफ, माइग्रेन या कोई हेडेक, कॉन्स्टिपेशन, थायराइड या स्किन डिजीज जैसे एक्जिमा, रिंगवर्म, इचिंग, एक्ने, इसके अलावा cancer, heart diseases, musculoskeletal disorders, male sexual disorders, diabetes, blood disorders, respiratory disorders, gastrointestinal disorders, endocrine disorders, psychiatric disorders, urological disorders, asthma, kidney shrinkage, hepatic disorders और कैंसर जैसी प्रॉब्लम्स में cow urine को डायरेक्टली रिकमेंड करा जाता है या उससे बनी हुई मेडिसिन को रिकमेंड करा जाता है। इसलिए अगर आप गांव वगैरह में जाएंगे तो cow urine को वो पीने में, नहाने में और, और भी जगहों पे रेगुलरली यूज करते हैं। इंडिया में central institute of medicinal and aromatic plant और इसके साथ साथ गो विज्ञान अनुसंधान केंद्र जो नागपुर में है, इन्होंने माइलस्टोन रिसर्च करी है जिसमें फ्रेश cow urine में एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज देखी गई हैं और यह देखा गया है कि cow urine anti cancer drugs की इफेक्टिवनेस को इंक्रीज करता है। डिजीज के अलावा जैसे मैंने आपको बताया कि ये हमारी ओवरऑल जनरल हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। ये हमारी बॉडी में होम्योस्टेसिस या बैलेंस मेंटेन करने में हेल्प करता है। कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड लेवल्स को बैलेंस करना, टेंशन या स्ट्रेस को रिलीव करना, मेमोरी को बेटर करना, लिवर के फंक्शन को बेटर करना, हार्ट को स्ट्रेंथन करना, स्किन को बेटर करना, ऐसी बहुत सारी प्रॉपर्टीज cow urine में देखी गई हैं। तो अब क्वेश्चन आता है कि अगर कोई इंडिविजुअल cow urine या Gomutra को अपनी लाइफ में इंट्रोड्यूस करना चाहता है तो उसे किस फॉर्म में लेना चाहिए। देखिए, सबसे पहला तो होता है जो बिल्कुल फ्रेश क्रूड जो Gomutra होता है वो जो रिकमेंड करा जाता है कि जो भी देसी बॉस इंडिकस काउ है हेल्दी, उससे सुबह सुबह कलेक्ट करा जाए। दूसरा तरीका जो मैं पर्सनली रिकमेंड करूंगा वो है Gomutra अर्क। Gomutra अर्क को बनाने के लिए उसको हीट करा जाता है, उसको एवेपोरेट करा जाता है, जिससे उसके अंदर का जो यूरिया है, स्मेल वगैरह है, वो खत्म हो जाती है और जो Gomutra अर्क उसके बाद उससे निकलता है उसको कोई भी इंडिविजुअल यूज कर सकता है, क्योंकि उसमें फिर टाइमिंग का इशू नहीं रह जाता या फिर आपको फ्रेश गाय ढूंढने का इशू नहीं रह जाता। देखिए, अगर आप गांव में नहीं रह रहे हैं या आसपास जो है वो इतना क्लीन एरिया नहीं है तो फिर थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है फ्रेश Gomutra जो है उसको प्रोक्योर करना। और देखिए, सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये आता है, चाहे हम इसको एक्सेप्ट करें या ना करें, Gomutra या किसी भी तरह के मूत्र या यूरिन में एक स्मेल होती है because of urea and ammonia.
और ये काफ़ी रिपल्सिव स्मेल होती है, ये किसी को अच्छी नहीं लगेगी, तो हर एक के लिए आसान नहीं है डायरेक्ट Gomutra को पीना। बहुत सारे लोग गांव वगैरह में उसको डायरेक्ट पीते हैं और आप वीडियोस भी देखते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो जो गाय होती है वो बहुत हेल्दी होती है, उसकी फीड बहुत हेल्दी होती है, वो देसी गाय होती है और जो इंसान बचपन से चीज़ करते हुए आ रहा है उसके लिए प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन बाकी लोगों के लिए इस हैबिट को अडेप्ट करना आसान नहीं है और मैक्सिमम लोग ये शायद करेंगे भी नहीं। तो इसीलिए जो Gomutra अर्क होता है वो एक बहुत ही सिंपल और इफेक्टिव तरीका होता है रेगुलर लाइफ में Gomutra को लेने का। जनरली जो इसका रिकमेंडेड डोजेज होती है वो 10 से लेकर 30 एम एल के बीच में होती है, इतना बहुत है। अगर इससे ज़्यादा लेते हैं तो पेट खराब होने के चांसेस होते हैं और इसे जनरली सुबह खाली पेट लिया जाता है। लेकिन Gomutra अर्क जो है उसमें एक चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि पहले तो वो बॉस इंडिकस काउ हो, देसी हमारी गाय हो। सेकंड, वो गाय बिल्कुल हेल्दी हो, डिजीज फ्री हो। किसी भी प्रेग्नेंट गाय से कभी भी Gomutra कलेक्ट नहीं करा जाता है। इनफैक्ट प्रेगनेंसी के 2-3 महीने के बाद भी उसको मना करा जाता है। जो गाय हो वो जनरली खुली चरने जाती हो जंगल वगैरह में या ओपन ग्राउंड्स में वो चर रही हो तो उसके अंदर मेडिसिनल प्रॉपर्टीज बहुत अच्छी आती हैं। जो जर्सी या क्रॉस ब्रीड काउज होती हैं जिनमें ए वन मिल्क निकलता है, यूरोपियन काउज वगैरह जनरली होती हैं, उनका Gomutra या cow urine रिकमेंड नहीं करा जाता और उनका जो मिल्क है वो भी रिकमेंड नहीं करा जाता। तो I hope Gomutra के ऊपर जो आपकी कंफ्यूजन्स थी अब वो क्लियर हो गई होंगी। अगर आपके दिमाग में कोई भी डाउट आता है इस चीज़ को लेकर तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप मेरे से पूछ सकते हैं। और ऐसी बहुत सारे अमेजिंग वीडियोज़ के लिए देखते रहिए We Are Stupid.